नमस्कार दोस्तों आप सीखे चैनल में आपका स्वागत आज मैं बेबी स्वेटर के थर्ड पार्ट को लेके हाजिन हूँ पहले पार्ट में हमने मुढ़े तक बनाया दूसरे पार्ट में आस्तिन में डिजाइन सेट किया और आज मैं घेरे में डिजाइन सेट करना बताऊंगी तो चलिए friends हम स्वेटर बनाते हैं तो हमारा बेबी स्वेटर यहां तक कम्प्लीट हो गया है हमारे दोनों आस्तिन बन गए हैं देखिए दोनों आस्तिन बन गए हैं और एक आस दिल मैंने सिलाई भी कर दिया है। और अब हमें इसका घेर बनाना है। अब हम यहां पे अपना उन अटेश करेंगे और सभी फंदे सीधे बना लेंगे। जैसा कि हम रॉंग साइड से बुनते आए हैं। साथ फंदे हमें बार्डर के पीछे से सीधे बुन लेने हैं। बीच के सब भी फंदे उल्टे और फिर दूसरी साइड के भी बार्डर के सब भी फंदे सीधे। बीच के सब भी फंदे हम उल्टे बना लेंगे। अब हम बुनते हुए आखरी फंदे पे आ गया हैं। तो एक फंदा हम फ्रंट का और एक फंदा बैक पोशन का ये बीच में आस्तिन है। तो एक फंदा बैक पोशन का लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए उल्टा बना लेंगे। फिर बैक पोशन के सारे फंदे उल्टे बना लेंगे। अब हम सबी फंदे उल्टा बनते हुए बैक पोशन के आकरी फंदे पे हैं। तो एक फंदा बैक पोशन का और एक फंदा फंद का लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेंगे। यहां पे हमने एक फंदा घटा दिया। फिर शे सबी फंदे उल्टे बुन लेंगे और लास्ट के साथ फंदे सीधे। अब हम फ्रंट साइट पे आ गए हैं और देखिए यहां पे 11 लाइन पे मैंने बटन हूल बना लिया है। तो हमें हर 11 लाइन पे बटन हूल बनाते रहना है। तो साथ फंदा हम सीधा बना लेंगे और इस लाइन में हम डिजाइन सेट करेंगे। तो एक फंदा हम सीधा बनाएंगे यानि यह आठवा फंदा सीधा हो गया। फिर तीन फंदे उल्टे एक दो तीन फिर पाश फंदा सीधा एक दो तीन चार पाश और इन्ही आठो फंदों को परे लाइन में दोराना है। तीन फंदा उल्टा बुनना है, एक, दो, तीन और पाँच फंदा सीधा, तीन फंदा उल्टा और पाँच फंदा सीधा, तो देखिए, फ्रेंट्स, हमारे सलाई में इस समय, हमारे सलाई में 118 फंदा था, और एक, एक, फंदा यहाँ पे घटने से, दो फंदा घट गया, यानि हो गया 116, और हमारा डिजाइन है, 8 के मल्टिपल और प्लस 5, यानि 8-8 फंदे ऐसे गिने हम, ऐसे बॉर्डर के बाद से, 8-8 फंदे गिने, 8 ऐसे ऐसे 8-8 करके गिने, तो लास्ट में 5 आना चाहिए, तो एक फंदा हमारा है, हमने शुरुआत में ही एक फंदा यहाँ पे सीधा बनाया है, यानि एक फंदा यहाँ निकल गया, तो लास्ट में यहाँ पे हमारे पास 4 फंदा आना चाहिए, और 116 को हम, तो 14 बार जा रहा है, यानि 14 डिजाइन बनेगा, और 6 बच रहा है 4 फंदा, और हम ही चाहिए 5 फंदा, यानि एक फंदा कम हो रहा है, तो हम बढ़ाएंगे, यहाँ पे आएगा, तो यहाँ बढ़ाने अच्छा है कि हम बीच में कहीं बढ़ा दे, तो हम यहाँ पर पांच फंदा सीधा बुने हैं एक फंदा उल्टा फंदे में हम दो बार बुन देंगे तो एक फंदा हमारा यहाँ बढ़ गया और यह हो गया तीन फंदा उल्टा यानि अब फिर हम पांच फंदा सीधा और तीन फंदा उल्टा बनाते जाएंगे और हमारा ये डिजाइन सेट हो गया एक फंदा बढ़ाने से हमारा डिजाइन सेट हो गया अब यहाँ पे चार फंदे आए हैं तो तीन फंदा उल्टा हो जाएगा और लास्ट फंदा सीधा और बॉर्डर के सबी फंदे सीधे बुन लिये जाएंगे बॉर्डर के साथ फंदे सीधे एक फंदा उल्टा फिर तीन फंदा सीधा और पाश फंदा उल्टा फिर तीन फंदा सीधा और पांच फंदा उल्टा तो तीन फंदा सीधा और पांच फंदा उल्टा बुनते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे इस लाइन में डिजाइन बनेगा तो आठ फंदा, साथ फंदा बॉडर का और एक फंदा साइड का आठ फंदा सीधा बुन लिए गया है अब तीन फंदा उल्टा उन दूसरी और करेंगे, दू फंदे को 1 साँ लेंगे और दू का 1 कर लेंगे सीधा बुनते हुए उन अपनी और करेंगे अगला फंदा जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी और करेंगे इस फंदे को सीधा करेंगे और दूसरे फंदे को लेंगे दो फंदे को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बनाएंगे यानि जाली देते हुए सीधा तो ये पांच फंदे का हमार डिजाइन हो गया फिर तीन फंदे उल्टे एक दो तीन उन दूसरी और करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और दो का एक कर लेंगे सीधा बनते हुए फिर उन अपनी और करेंगे अगला फंदा जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदो को हम एक सीधा फंदा बना लेंगे फिर तेन फंदा उल्टा उन दूसरी और करेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बनाएंगे उन अपनी और करेंगे अगला फंदा जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे तो इन ही आठ फंदों को हमें पूरी लाइन में तोहराना है अब डिजाइन सेट हो गया है अब हमें बस इसकी बुनाई करनी है जितना हमें लंबाई चाहिए जैसा कि मैंने बताया था कि दस लाइन बनने के बाद देखे ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस ये दस लाइन कम्प्लीट हो गया है और अब ग्यारवा लाइन है तो पहला फंदा ऐसे पर्ल वाइस डालेंगे उन दूसरी और करेंगे और दो फंदा सीधा बनेंगे फिर उन अपनी और करेंगे यहाँ पे हमें बटन होल बनाना है तो उसके लिए उन अपनी और करेंगे दो फंदो को लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए जाले देते हुए एक सीधा फंदा बनाएंगे यहाँ पे दो का एक लेने से एक फंदा घटा और यहाँ पे जाले देने से फंदा बैलेंस हो गया यानि जितने फंदे थे उतने ही रह गया फिर दो फंदा बार्डर का सीधा और यह एक फंदा और सीधा अब उसके बाद अपना पैटरन बनाएंगे यानि तेन फंदा उल और फिर अपने पैटन को कायम रखते हुए हम बुनाई कर लेंगे देखिए फ्रेंट्स हमारा स्वेटर कुछ इस तरह बन रहा है तीकि मैं इसे फ्रंट से दिखा रहे हूं चार बटन हूल बन गया है एक, दो, तीन, चार तो हम ऐसे ही डिजाइन बनाते हुए अपने लंबाई पूरी कर लेंगे तो फ्रेंट्स मैं लंबाई पूरी करके आपको दिखाते हूँ ये फ्रेंट्स हमारा स्वेटर बन के तियार हो गया है इसकी लंबाई पूरी हो गई है लंबाई पूरी करने के बाद हमें आठ लाइन सीधा सीधा बुलना है छे लाइन मेंने कम्प्लीट कर लिया है और ये सात्वा लाइन है सात्वे लाइन में हम सभी फंदे सीधे बना लिए गया है ये हमारा आठवा लाइन है इस लाइन में हमें फंदे घटा देने हैं, तो या तो हम ऐसे दो फंदे बुनेंगे, पीछे वाले फंदे को आगे वाले पर ऐसे चढ़ाते जाएंगे, या दो फंदे ऐसे लेंगे, और दोनों को एक साथ लेते हुए, ऐसे सीधा बुनते जाएंगे, तो हमें इन दोनों विदियों में जो सुटेबल हो, उससे हम फंदे घटा सकते हैं, तो दो फंदे लेते जाएंगे, और सीधा बुनते हुए, दो फंदों को एक साथ लिया, ए यहां पर एक फंदा घट गया, फिर दो फंदो को एक साथ लिया और दो का एक कर लिया है, एक फंदा यहां घट गया, तो ऐसे करके हम फंदे घटा सकते हैं, तो दोनों विदियो में से आपको जो अच्छा लगे आप उससे फंदे घटा ले, देखिए हमारे फंदे घटने सुरू हो गया are कि दोनों और से सीधा सीधा बुनते हुए ये हमारा आठवा लाइन है और रॉंग साथ तो हम दो-दो फंदों को एक साथ लेते जाएंगे, दोनों को एक साथ लेके, एक सीधा फंदा बनायंगे और हमारा फंदा घटता चला जाएगा देखिए, एक एक करके सारे फंदे घटा लेंगे, तो सारे फंदे घट गए हैं, अब हम इसको काट लेंगे, निकाल के और थोड़ा टाइट कर लेंगे, और इसे अंदर की तरफ ऐसे ऐसे फसा देंगे, अब हमें आस्तिन की सिलाई करनी है, तो जो हमने धागा छोड़ा था, उसमें सुई डाल लेंगे, और यहाँ पे ऐसे, यहाँ पे हम सिल लेंगे, थोड़ा मजबूत किया, उसके बाद हमको देखिए, यहाँ पे एज जो दिखाए दे रहा है, उसमें ऐसे एक बाद इस साइड में, एक बाद इस साइड में, ऐसे सुई डालते जाएंगे, और सिलते जाएंगे, हमको यहाँ पे सीधे फंदे दिखाए दे रहा है, उसमें ऐसे सुई डालेंगे, और सिलते जाएंगे, एक बाद इस साइड में, और एक बाद दूसरे साइड में, तो मैं सारा अब को सिलके दिखाते हूं, जब हम गले से स्वेटर बनाते हैं, तो हमें सिर्फ आस्तिनों में ही सिलाई करनी पड़ती है, घेर के पल्ले तो एक साथ ही बुने जाते हैं, घेर में हमें कोई सिलाई नहीं करनी पड़ती है, और सिर्फ आस्तिन में सिलाई करनी पड़ती है, और स्वेटर त्यार हो जाता है, तो दोनों आस्तिन ऐसे ही हम सिलाई कर लेंगे, बटन लगा लेंगे, और स्वेटर त्यार ह बटन लगा दिये गए हैं और स्वेटर त्यार है तो आप भी ऐसा स्वेटर बनाईए थैंक्स पर वाचिंग